Dimension of specific resistance, ये क्वेश्चन पहले हमने करा दिए थे, ये क्वेश्चन कराना है और आज जो है आपको बताने जा रहे हैं कि पीजीटी physics जो है 2002 का ये पार्ट थर्ड है। और आपको सभी को मालूम है कि physicskagyanvarunsir यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है और मैं आपको निःशुल्क यहाँ पर वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे और आपकी तैयारी तक हम अंत तक तैयारी तक आपकी प्रैक्टिस कराते रहेंगे, ये मेरा वादा है। और आप लोग चैनल पर हमेशा बने रहें। और अभी जो दो तीन दिन जो वीडियो नहीं आए थे तो उसमें ये था कि जो दीपावली का पर्व था तो उस वजह से मैंने वीडियो अपलोड नहीं किए थे। अब जो है वीडियो जो है डेली रूटीन में हम अपलोड किया करेंगे। क्वेश्चन नंबर 54 है कि डायमेंशन ऑफ स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, जिसको हम लोग कहते हैं कि विशिष्ट प्रतिरोध की विमा क्या है। तो यहाँ से जो विशिष्ट प्रतिरोध की विमा जो हमें निकालना है, जिसे हमारा रेजिस्टेंस का फार्मूला होता है कि R is equal to rho L A, यानी rho is equal to R A upon L. तो यहाँ से जो डायमेंशन है M L three T minus three A minus two, यानी dimension of specific resistance, resistance है कि M L three T minus three A minus two. Question number next है कि if an electric current is passed through the nervous, nervous the man, यानी कहता है begin to laugh, begin to weep, is excite, begin insensitive to pain. मतलब यहाँ पर जब किसी नर्व सिस्टम में इलेक्ट्रॉन को जो प्रवाह होता है किसी व्यक्ति के, तो उसमें क्या होता है, उसको अंदर एक्साइटमेंट होता है। Excite is a, is a the man is a excite, उत्तेजित होता है। Fuse wire must have high resistance and high resistance and high melting point, high resistance and low melting point, low resistance and low melting point, low resistance high melting point. यानी फ्यूज वायर जो मस्ट है तो उसके लिए ध्यान रखिए आपको low resistance low melting point चाहिए। अब बात हम लोग बात करते हैं कि if copper, if copper wire is stress to make it 0.1% longer the percentage increase, increase in longer the percentage increase in resistance will be. अगर जैसे इसमें कॉपर का वायर है तो वो स्ट्रेस यानी कॉपर का वायर कितना हुआ 0.1, तो यहाँ पर हम जो फार्मूला यूज़ करेंगे R dash equal to N square R, यानी यहाँ से जो आंसर होगा 0.2। यहाँ से क्वेश्चन नंबर 58 है, कह रहा है कि end In the measurement of resistance by a metre bridge the known and unknown resistance are interchange to eliminate. मतलब यहाँ पर नोन अननोन रेजिस्टेंस को इंटरचेंज कर दें, तब इंटरचेंज टू एलिमिनेट क्या एंड एरर होगा या इंडेक्स एरर होगा या error due to the thermo electric effect होगा या रैंडम एरर होगा, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, एंड एरर हो जाएगा। अब आता है कि टेंजेंट गैल्वेनोमीटर, टेंजेंट गैल्वेनोमीटर, तो टेंजेंट गैल्वेनोमीटर क्या है, यहाँ पर कैपेसिटेंस, करंट, रेजिस्टेंस, पोटेंशियोमीटर, यानी यहाँ पर टेंजेंट गैल्वेनोमीटर मेजर करेंगे वो हम करंट से करेंगे। अब बात हम लोग बात करते हैं कि in the circuit shown in figure the equivalent resistance between point A and B will be. तो यहाँ पर रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस ए और बी के बीच को हमको रेजिस्टेंस निकालना है। तो यहाँ पर आप देखें कि वन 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 इस तरह से दिया गया है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर रहेगा आपका under root three plus one. तो इस तरह से यहाँ पर से बनता है कि जैसे ये वन हुआ तो ये वन, तो ये सी, ये और ये आपके कैसे हो गए, सीरीज हुए, ठीक है, कैसे हो गए, ये ये पैरेलल हुए, पैरेलल होने के बाद फिर ये सीरीज में हो गए। तो यहाँ से इतना कितना हो गया आपका, सॉल्व करेंगे तो आपका रूट थ्री आ जाएगा, root three plus one. If a current is pass through the spring the spring will compressed, oscillate, stress, the remain same. तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा आपका, stressed. If a current is passed through the spring, spring the spring will, यानी कंप्रेस्ड होगी, ऑसिलेट होगी या स्ट्रेस्ड होगी, यानी यहाँ पर कैसी होगी, स्ट्रेस्ड होगी स्प्रिंग। अब आ रहा है कि a charge particle is released from rest in constant uniform electric field and magnetic field which are, which are parallel to each other, the private will move in straight line, circle, helix. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हेलिक्स हो जाएगा। अब आता है कि in which type of material the magnetic susceptibility does not depend on temperature, diamagnetic, paramagnetic, ferromagnetic, none of this. तो यहाँ पर आपका हो जाएगा in which type of material magnetic susceptibility, कहता कि किस पर टेम्परेचर का डिपेंड नहीं है, यानी डायमैग्नेटिक टेम्परेचर डिपेंड नहीं है। अब आता है कि a magnetic needle lying the parallel to magnetic field required W unit of work to turn it through 60. The torque need to maintain the needle in this position under root three W W three by two under root two W. तो यहाँ पर क्या होता है कि tau is equal to M B sine theta, W is equal to M B cos theta, यहाँ पर रेशियो निकाला गया है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री बाई टू डब्लू।
टेन सिक्सटी ये आएगा, फर्स्ट ऑप्शन है इसमें, ठीक है, ये ऑप्शन है। यहाँ पर आंसर जो है आपका राइट है, यहाँ पर इन्होंने गलत दे दिया है, ठीक है भैया, आंसर इन्होंने थ्री दिया है, आंसर यहाँ पर आपका थ्री ना होकर ये आएगा आपका वन आंसर आएगा, ठीक है। अब if the, if the earth is field induction at a place is zero point three six gauss, the angle of dip is sixty, the horizontal and vertical component of the field will be respectively, component of the field will be respectively, यानी यहाँ पर क्या दिया गया zero point one eight gauss, zero point one eight gauss under root three, zero point zero point nine eight gauss, zero point nine. यानी आप जानते हो कि जैसे हम लोग अर्थ मैग्नेटिज्म पढ़ते हैं तो अर्थ मैग्नेटिज्म क्या है फार्मूला, वहाँ पर हम लोग कहते हैं कि B equal to B sine theta, H equal to B cos theta. तो यहाँ पर आपसे पूछा क्या गया है, बी ई पूछा गया, क्या पूछा गया है, बी ई पूछा गया है। तो यहाँ पर बी ई कितना हो गया, जैसे B E B sine theta, H B E cos theta, B equal to zero point three six gauss, यानी यहाँ पर ऑप्शन आपका फर्स्ट सही है, ठीक है। अब आता है sixty six, if the current in coil change from zero to two ampere in zero point five second, the E M F induce is eight volt, the self inductance of the coil, यानी यहाँ पर क्या है आपको एम्पियर डेल्टा आई दिया गया है, वो आपका टू एम्पियर हो गया, delta T zero point zero five second हो गया, और इंड्यूस ई दिया गया एट वोल्ट, यानी आपको यहाँ से सेल्फ इंडक्टेंस निकालना है तो L is equal to E delta I upon delta T. एक आता है magnetic flux is in a closed of ten ohm, resistance varies with the times phi is equal to six T square minus T plus weber, यानी the induced current at T is equal to zero point two five second, यानी यहाँ से क्या हो गया zero point two ampere, zero point six ampere, zero point eight, यानी यहाँ पर हमें क्या करना है कि I is equal to delta phi upon delta T upon R, तो यहाँ से हमें डेल्टा फाई निकालना है, तो यहाँ से ट्वेल्व टी माइनस ट्वेल्व किया, ठीक है, डिफ्रेंशिएट कर लिया, तो यहाँ पर इतना है कि ट्वेल्व टी माइनस वन, तो टी की वैल्यू हम रख देंगे जीरो पॉइंट सिक्स सेकेंड, तो यहाँ से हमें आंसर जो मिल जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू एम्पियर। अब आ रहा है कि ट्रांसफार्मर आर यूज्ड, तो ट्रांसफार्मर यूज्ड क्या है, यानी converting AC into DC, converting DC to into AC, step stepping up DC voltage, stepping up stepping down AC voltage. Okay, अब यहाँ पर आ रहा है कि if the impedance is under root three times of resistance, find the phase difference, यानी जीरो हो गया, थर्टी हो गया। यहाँ पर जो इम्पीडेंस है, इम्पीडेंस ठीक है, impedance is under root three times of resistance. और कह रहा कि फाइंड फेज डिफरेंस, यानी जेड दिया गया है वो कि अंडर रूट थ्री आर, तो tan phi is equal to Z upon R, तो under root three R upon R, तो आर से आर कैंसिल हो गया, तो यहाँ से आपको आंसर जो मिलेगा सिक्सटी डिग्री। अब आ रहा है कि the energy of an X rays photon is two electron volt, then its frequency will be. तो यहाँ से आपसे फ्रीक्वेंसी निकालना है कि यहाँ पर एनर्जी आपको दी गई electron volt E is equal to H nu, तो nu is equal to E upon H, यानी यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिया गया तो उसको आपको जूल में कन्वर्ट करके यहाँ से आप आंसर निकाल सकते हैं five into ten power seventeen seventeen per second. अब आ रहा कि the speed of an electron having wave length ten power minus ten metre, यानी four point two four into ten power six metre per second, यानी आंसर यहाँ पर है कि फोर पॉइंट टू फाइव। यानी जब कह रहा है कि speed of electron having length of, यानी लेंथ कितनी दी गई है यहाँ पर, लेंथ ऑफ यानी ten power minus ten metre. और <clears throat> तो यहाँ पर पूछ का रहा, पूछ रहा है आपसे स्पीड, तो स्पीड आप निकाल लेंगे lambda equal to H upon M B, formula use करेंगे, स्पीड आ जाएगी। तो यहाँ से ऑप्शन जो होगा आपका seven point two five into ten power six metre per second. अब आ रहा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है कि the temperature of sun can be found out, found out by using, जो टेम्परेचर है सन का टेम्परेचर किससे मेजर करेंगे, यानी विंड डिस्प्लेसमेंट लॉ है, स्टीफन लॉ है, तो विंड डिस्प्लेसमेंट लॉ। अब यहाँ पर क्या है कि the energy of hydrogen atom in nth orbit E N, then the energy is nth orbit of the single ionized helium atom E N upon two, two E N और फोर ई एन, यानी यहाँ से जो हमारा थर्ड ऑप्शन है कि फोर ई एन। यहाँ से आता है कि which of the following transitions give photon maximum energy, maximum energy यहाँ पर क्या हो जाएगा N equal to two to N equal to one, यहाँ पर हमारा सेकेंड ऑप्शन ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि when energetic cathode ray strike a heavy target of high melting point then the rays produced ray, यानी गामा रेज, एक्स रेज, तो यहाँ पर हमारा जो आएगा थर्ड यानी सोर्स, जो यहाँ पर हमारा है थर्ड एक्स रेज, ठीक है, कि when high energetic cathode ray strike a heavy target a high melting point then rays producer. तो यहाँ पर क्या होता है, अगर हाई मेल्टिंग पॉइंट हो और हैवी टारगेट हो तो उसके लिए कौन सी रेज प्रोड्यूस होंगी, वो हमारी एक्स रेज प्रोड्यूस होंगी। अब यहाँ पर आता है कि in a diode valve space charging space charge limited current I P depends upon the plate voltage B P. यहाँ से आपका answer B P two by three B square B equal to one by two B equal to three by two. Using for diode I P is equal to K B P power two by three, यानी थ्री बाई टू होता है।
चाइल्ड इक्वेशन यहाँ पर थ्री बाई टू, ठीक है, टू बाई थ्री नहीं है यहाँ पर, क्या है three by two. For a transistor I C upon I E equal to zero point nine six, then the current gain common emitter configuration. तो यहाँ से आपको कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन दिया गया, यानी यहाँ पर आपका जो आई सी अपान आई दिया गया ये आपका अल्फा है, यानी बीटा क्या आ जाएगा आपका alpha upon one minus alpha, यानी यहाँ पर ट्वेंटी फोर आ गया। कह रहा कि which gate is called inverter, यानी नॉट गेट हो गया। अब कह रहा है कि alpha beta particles having same energy zero point five M E V each energy energizing order a penetrating power of radiation alpha beta gamma, alpha beta gamma क्या है, अल्फा बीटा गामा, यहाँ से आंसर अल्फा बीटा गामा हो गया। फिर कह रहा है कि when a high energy neutron strike the nucleus of the greater than N fourteen and converts it into the nucleus of six thirteen, then the emitted particle with thin is, यानी फोटॉन होगा, पॉजिट्रॉन होगा, यानी क्या हो जाएगा proton. Mass defect, mass defect for the nucleus, for the helium nucleus is zero point zero three zero M U, binding energy per nucleon for this in M E will be zero point zero three zero, यानी यहाँ पर ट्वेंटी एट हो गया, फोर हो गया, यानी यहाँ पर आंसर आपका क्या जाएगा सेवन आएगा। फिर है question number eighty two, which of the following variable is not thermodynamic variable, यानी टेम्परेचर, हीट इज नॉट, कहता है कि which of the following is not thermodynamic variable, यहाँ पर कौन सा वेरिएबल नहीं है, यानी हीट नहीं है, तो ये आंसर यहाँ पर हीट हो गया। कह रहा है कि इन सेल्सियस फ़ारेनहाइट हम thermometer to show equal reading minus forty degree Celsius. अब आता है कि one of the phenomena which can not be explained by the wave theory, polarisation, photo electric effect. ये कह रहा है कि one of the phenomena which can not be explained by the wave theory, यानी वेव थ्योरी को, वेव थ्योरी, ठीक है, यानी प्रकाश जो तरंग, जो तरंग की सिद्धांत है उसके द्वारा कौन सी थ्योरी को हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते, पोलराइजेशन यानी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं, यानी बेसिस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट किस पर बेस है, ये हमारी प्लांक क्वांटम थ्योरी पर बेस्ड है। यानी ही बात करते हैं कि monochromatic source of light operating at 200 V emit four into ten power twenty photons per second, the wavelength of light is 200 nanometre, 400 nanometre, 600 nanometre, यानी 400 नैनोमीटर।
आज यहाँ <clears throat> और आप सभी लोगों से निवेदन है कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करें और इसी तरीके से रोज़ वीडियो अपलोड होते रहेंगे। अभी दीपावली के त्यौहार के उपलक्ष्य में मैंने वीडियो अभी अपलोड नहीं किए थे, अब ये वीडियो लगातार अपलोड होते रहेंगे। और आप सभी लोगों से एक बार पुनः मैं कहता हूँ, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों को शेयर करें और अपनी बात को यहाँ से समाप्त करता हूँ और आप सभी लोगों को बाय बाय।